Dear friends and my lovely students, मैं Umesh Verma SitaGroupOfEducation channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। विद्यार्थियों, आज हम शुरू कर रहे हैं भारत के विभिन्न राज्यों की श्रृंखला, जिसमें हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के विद्यार्थियों के साथ साथ में तमाम सारे कंपटीशंस में महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आते हैं उनकी जानकारी यहाँ पर प्रस्तुत की जाएगी। तो उन्हीं प्रदेशों के अध्ययन के संदर्भ में आज आपके समक्ष प्रस्तुत है अपने प्रदेश उत्तर प्रदेश का संक्षिप्त परिचय। बहुत महत्वपूर्ण वीडियो होगा विद्यार्थियों, इसलिए इसे आप अंत तक के देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि चैनल के द्वारा उपलब्ध कराए जाने वाले वीडियोज की आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशंस प्राप्त हो। तो आइए, प्रस्तुत है प्रदेश का संक्षिप्त ब्यौरा। सबसे पहले हम अपने प्रदेश के नामकरण के विषय में थोड़ी सी चर्चा करते हैं। तो विद्यार्थियों, उत्तर प्रदेश को उत्तर वैदिक काल में ब्रह्मऋषि देश के नाम से जाना जाता था, मध्य देश के नाम से भी पुकारा जाता था। 1833 ईस्वी में इसे बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग करके अलग आगरा प्रेसिडेंसी के रूप में निर्मित किया गया। 1836 ईस्वी में उत्तरी पश्चिमी प्रांत के रूप में यह अस्तित्व में आया और इसका मुख्यालय आगरा बना। अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में मुख्यालय आगरा से इलाहाबाद स्थानांतरित हुआ। इसके बाद 1935 ईस्वी में अपने प्रदेश की राजधानी लखनऊ बनी। इसी तरीके से समय अंतराल के साथ 1877 ईस्वी में अवध तथा उत्तरी पश्चिमी प्रांत का एकीकरण हुआ और इसका नाम उत्तरी पश्चिमी प्रांत आगरा और अवध इस प्रकार से कर दिया गया। 1902 में इसका फिर से नाम परिवर्तन हुआ और अब आगरा और अवध का संयुक्त प्रांत इस रूप में नवाजा गया अपना उत्तर प्रदेश। एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को इस प्रांत का नाम पुनः चेंज करके संयुक्त प्रांत इस प्रकार से हुआ और अंततः 24 जनवरी 1950 ईस्वी को इस प्रदेश का नाम उत्तर प्रदेश ऐसा अस्तित्व में आया और जो आज तक इसी नाम से नवाजा जाता है। मित्रों 9 नवंबर 2000 ईस्वी को इस प्रदेश के 33 जो पर्वतीय स्टेट थे, इनको अलग करके उत्तराखंड एक नए राज्य को अस्तित्व मिला। तो इस तरीके से आपने परिचय प्राप्त किया उत्तर प्रदेश के ऐतिहासिक स्वरूप को। इसके बाद नेक्स्ट पर हम आते हैं तो यहाँ के जो महत्वपूर्ण फैक्टर्स हैं उनकी जानकारी प्राप्त कर लें। यहाँ की राजकीय भाषा हिंदी है जो उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में स्वीकृत की गई। दूसरी राजभाषा उर्दू अस्तित्व में अपनाई गई उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। यहाँ का जो राजकीय पशु है बारहसिंघा है, राजी राजकीय पक्षी सारस है जिसे क्रोंच इस रूप में भी जानते हैं। यहाँ का राजकीय वृक्ष अशोक है, राजकीय फूल पलाश है जिसे हम टेसू के नाम से भी पुकारते हैं। इसे 4 जनवरी 2011 को मान्यता मिली। यहाँ का राजकीय जो खेल है हॉकी है। और जैसा आपको जानकारी है कि उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह एक वृत्त के अंदर तीन लहरें बनी हुई हैं और उसके अंदर दो मछलियाँ और उसके ऊपरी भाग में धनुष तीर, इस प्रकार का हमारा सिंबल है उत्तर प्रदेश का। 1938 ईस्वी में इसे स्वीकृत किया गया। इसमें से दो मछलियाँ जो दो हैं ये मुस्लिम शासकों का प्रतीक हैं और जो तीर धनुष है वो हिंदू धर्म के प्रतीक पुरुषोत्तम श्री राम के स्वरूप को अपनाता है। यहाँ की तीन तरंगें जो आप देख रहे हो वृत्त के अंदर, ये गंगा यमुना सरस्वती के संगम का प्रतीक हैं। तो इस प्रकार से आपने जानकारी प्राप्त की कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के विषय में। इसके बाद आगे हम बढ़ते हैं तो अपने प्रदेश का जो विधानमंडल है ये द्विसदनात्मक है। यहाँ पर पहला जो सदन है इसे हम विधानसभा के नाम से जानते हैं, जबकि दूसरा सदन विधान परिषद के नाम से जाना जाता है। जो विधानसभा है इसकी कुल सीटों की संख्या 404 है, जिसमें से 403 निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं आम जनता के द्वारा जिन्हें चुना जाता है, और एक सदस्य एंग्लो इंडियन के रूप में मनोनीत किया जाता है अपने प्रदेश के गवर्नर के द्वारा। यहाँ पर विभिन्न सीटों का यदि हम निर्धारण करें तो यहाँ का जो बुंदेलखंड क्षेत्र है यहाँ से 19 सीटें निर्धारित हैं, पूर्वांचल से एक सौ बासठ सीटें, इसी प्रकार से पश्चिमांचल से एक सौ उनचास और मध्यांचल से तिहत्तर सीटें हैं जिनके अंतर्गत चुनाव होता है विधानसभा का। इस विधानसभा के चुनाव में जो रिजर्व सीटें हैं इनकी संख्या छियासी है, जिसमें से एससी चौरासी सीटों पर और एसटी दो सीटों पर चुना जाता है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा सीटें जिस जनपद में हैं वो इलाहाबाद है। बारह विधायक अकेले इलाहाबाद से चुने जाते हैं और अपने प्रदेश का सबसे कम सीटों का नेतृत्व करने वाला जो डिस्ट्रिक्ट है वो श्रावस्ती है। केवल दो सीटें सीटें चयनित होती हैं और इसी प्रकार से महोबा भी दो विधायकों को चुनने का अधिकार रखता है। इसी तरीके से विद्यार्थियों, जो विधान परिषद है, आपको पता है कि ये अस्थाई अंग है, ये एकदम से कभी भंग नहीं होता है। इसके दो तिहाई सदस्य, एक तिहाई सदस्य हर दो वर्ष बाद रिटायर होते रहते हैं और उनके स्थान पर नए सदस्यों का चुनाव होता रहता है। कुल सीटों की संख्या उत्तर प्रदेश विधान परिषद की सौ है। इसमें से यदि सीट वाइज चर्चा करें तो 10 सीटों का मनोनयन होता है माननीय गवर्नर के द्वारा। 38 सदस्यों की नियुक्ति विधानसभा के सदस्यों के द्वारा की जाती है। 36 सदस्यों की नियुक्ति स्थानीय निकायों के द्वारा, 8 सदस्यों की नियुक्ति शिक्षक समूह के द्वारा जो माध्यमिक विद्यालयों में पढ़ा रहे शिक्षक समुदाय के लोग होते हैं उनके द्वारा चयनित होती हैं, जबकि 8 सीटों का चुनाव अपने प्रदेश के जो ग्रेजुएशन पास विद्यार्थी हैं उनके द्वारा किया जाता है। तो इस प्रकार से आपने जानकारी प्राप्त की अपने प्रदेश के विधानमंडल के संदर्भ में। अब इसके बाद मैं अगले शीर्षक पर आता हूं और वो शीर्षक है उत्तर प्रदेश का भौगोलिक परिचय। तो अपने उत्तर प्रदेश का जो अक्षांशीय विस्तार है 23 डिग्री बावन मिनट उत्तरी अक्षांश से और अंततः 30 डिग्री 24 मिनट उत्तरी अक्षांश तक फैला है अपना उत्तर प्रदेश। देशांतरी स्थिति की हम बात करें तो 77 डिग्री 5 मिनट पूर्वी देशांतर से चौरासी डिग्री 38 डिग्री पूर्वी देशांतर के मध्य उत्तर प्रदेश का विस्तार पाया जाता है। अपने प्रदेश की पूरब पश्चिम लंबाई 650 किलोमीटर है, जबकि उत्तर दक्षिण चौड़ाई 240 किलोमीटर है। अपने प्रदेश का जो क्षेत्रफल है दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है, जो अपने भारत के कुल क्षेत्रफल का सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत भाग का प्रतिनिधित्व करता है। अपने प्रदेश में मंडलों की संख्या 18 है, जनपद 75 हैं। अपने प्रदेश की 8 राज्यों से बाउंड्री टच करती है। एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से सीमा लगती है और देश के उत्तरी साइड में नेपाल देश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी स्पर्श करती है अपने प्रदेश से। तो विद्यार्थियों, अपने प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला सहारनपुर है, पश्चिमी जिला शामली है, पूर्वी जिला बलिया है, जबकि दक्षिणी जिला सोनभद्र है। अपने प्रदेश का सर्वाधिक क्षेत्रफल रखने वाला जो जिला है वो लखीमपुर खीरी है, जबकि सबसे कम क्षेत्रफल जिस जिले का है वो संत रविदास नगर यानी भदोही है।
अपने प्रदेश का जनघनत्व 2011 की जनगणना के आधार पर आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। यदि हम जनपदों में चर्चा करें तो सर्वाधिक जनघनत्व गाजियाबाद जिले का है। तीन हज़ार नौ सौ इकहत्तर व्यक्ति एक वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं, जबकि सबसे कम जनघनत्व ललितपुर जिले का है, जहां मात्र 342 व्यक्ति रहते हैं एक वर्ग किलोमीटर में। यदि हम लिंगानुपात की बात करें तो 2011 की जनगणना के आधार पर 912 है लिंगानुपात महिलाओं का। सर्वाधिक जो लिंगानुपात है वो जौनपुर जनपद का है, जहां 1024 महिलाएं निवास करती हैं 1000 पुरुष पर। न्यूनतम लिंगानुपात गौतम बुद्ध नगर का है, जहां मात्र आठ सौ इक्यावन महिलाएं रहती हैं एक हज़ार पुरुष की जनसंख्या पर। साक्षरता सड़सठ दशमलव सात परसेंट है अपने प्रदेश की, जिसमें से सर्वाधिक साक्षरता गौतम बुद्ध नगर की है अस्सी दशमलव एक दो परसेंट, जबकि न्यूनतम साक्षरता श्रावस्ती जिले की है छियालीस दशमलव सात चार परसेंट। तो ऐसे आपने प्राप्त की कुछ महत्वपूर्ण भौगोलिक जानकारी अपने प्रदेश से रिलेटेड। अब इसके बाद हम आपके सामने सीमाओं की चर्चा कर दें तो अपने प्रदेश का जो सहारनपुर जिला है इसकी सीमा उत्तराखंड से लगती है, मुजफ्फरनगर की सीमा उत्तराखंड से लगती है, बिजनौर की सीमा उत्तराखंड को टच करती है, मुरादाबाद की सीमा उत्तराखंड से लगी है, रामपुर की सीमा उत्तराखंड से लगी है, बरेली की सीमा उत्तराखंड से लगी है और पीलीभीत का कुछ हिस्सा उत्तराखंड को टच करता है। तो ये ज़िले उत्तराखंड की सीमा को स्पर्श करते हैं अपने उत्तर प्रदेश के। इसी प्रकार नेपाल जो देश है उससे हमारे प्रदेश के किन जनपदों की सीमा लगती है, तो ऐसा आप देखें कि पीलीभीत का जो पूर्वी हिस्सा है यह नेपाल की सीमा को स्पर्श करता है। लखीमपुर जिला, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज, यह ज़िले नेपाल की सीमा से लगे हुए हैं। ऐसे ही हम बिहार की सीमा पर आएँ तो कुशीनगर बिहार की सीमा को स्पर्श करता है, क्रमशः देवरिया, बलिया, गाजीपुर और चंदौली।
यह ज़िले बिहार की सीमा को स्पर्श करते हैं अपने प्रदेश के। इधर जो सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट है, इसकी सीमा झारखंड से लगती है, दक्षिण में छत्तीसगढ़ से लगती है और यदि हम पश्चिम साइड में आएँ तो मध्य प्रदेश से टच करती है। तो सोनभद्र एक ऐसा ज़िला है जो इधर झारखंड से भी, मध्य प्रदेश से भी और छत्तीसगढ़ से भी सीमा बनाता है। यदि हम मध्य प्रदेश में क्रमशः आगे बढ़ें तो सोनभद्रा के बाद मिर्ज़ापुर, इलाहाबाद, चित्रकूट, बांदा, महोबा, झांसी, ललितपुर, जालौन, औरैया और इटावा, यह जो ज़िले हैं और कुछ हिस्सा आगरा का भी पड़ता है मध्य प्रदेश की सीमा के साथ। यदि हम राजस्थान की सीमा की तरफ चलें तो आगरा और मथुरा की सीमाएं राजस्थान से लगती हैं, जबकि उत्तर में जो सहारनपुर है इसकी सीमा हिमाचल प्रदेश से लगती है और पश्चिम में सहारनपुर, शामली, बागपत, गाजियाबाद इनकी सीमाएं पश्चिम में हरियाणा राज्य से स्पर्श करती हैं। तो इस प्रकार से आपने देखा कि उत्तर प्रदेश के जो जनपद हैं इनसे कौन से राज्य सीमा बनाते हैं। इसके बाद विद्यार्थियों नेक्स्ट पर हम आते हैं अपने प्रदेश की प्राकृतिक वनस्पति के संदर्भ में। सोलहवीं वन रिपोर्ट जो 2019 में जारी हुई है उसके आधार पर प्रदेश का कुल वनावरण छः दशमलव एक पाँच परसेंट है। कुल जो वृक्षावरण है वो तीन दशमलव जीरो चार परसेंट है। यदि वृक्षावरण को कुल वनावरण के साथ जोड़ दिया जाए तो टोटल नौ दशमलव एक नौ परसेंट देश का वन रकबा आता है। सर्वाधिक वन जिन जनपदों में है उसमें सबसे ज़्यादा वन सोनभद्र में, इसके बाद क्रमशः घटते क्रम में लखीमपुर और मिर्ज़ापुर का स्थान आता है। जबकि सबसे कम वनों वाले जो जनपद हैं उसमें सबसे कम वनों का रकबा भदोही में है, फिर इसके बाद मऊ, मैनपुरी इन जनपदों का स्थान बनता है। यदि हम प्रतिशतता के हिसाब से बात करें तो सोनभद्र, चंदौली और पीलीभीत का स्थान आता है। न्यूनतम वन प्रतिशतता के हिसाब से भदोही, मैनपुरी और देवरिया का स्थान बनता है।
इन पिछले दशकों में सर्वाधिक वनों का जो क्षेत्रफल बढ़ा है वो सहारनपुर में आशातीत वृद्धि हुई है सत्तर परसेंट के साथ में, जबकि सबसे कम वृद्धि दर्ज जिस जनपद में हुई है वो कासगंज है उन्नीस दशमलव दो जीरो परसेंट के साथ में। तो ऐसा आपने देखा प्रदेश की प्राकृतिक वनस्पति के संदर्भ में। अब मैं चर्चा करता हूं अपने प्रदेश में बहने वाली प्रमुख नदियों के संदर्भ में। तो विद्यार्थियों, अपने प्रदेश में कई क्षेत्रों से नदियां निकल करके प्रवाहित होती हैं, जिसमें से तमाम नदियां हिमालयी क्षेत्र से निकल करके, चाहे वो उत्तराखंड से निकलती हों चाहे नेपाल से निकलती हों, उनका आगमन भारत में होता है। ऐसी नदियों में गंगा, यमुना, रामगंगा, शारदा, घाघरा, राप्ती और गंडक का स्थान आता है। तो ये सभी नदियां कहीं न कहीं विभिन्न क्षेत्रों से निकल करके गंगा में आकर के मिलती हैं बाएं साइड से। यमुना एक ऐसी नदी है जो उत्तराखंड से निकल करके और इस गंगा में दाहिने किनारे से मिलती है। इसी प्रकार से विद्यार्थियों, कुछ ऐसी नदियां हैं जो विभिन्न तराई क्षेत्रों से या झील प्रदेशों से निकलती हैं। उसमें एक नदी गोमती है जो पीलीभीत के फुलहर नामक झील से निकलती है। अन्य नदियों में एक वरुणा है और सई है। इसी प्रकार से जो पठारी नदियां हैं उसमें से चंबल है, सिंध है, बेतवा है, केन है, सोन है और रिहंद नदियां हैं। ये पठारी क्षेत्र से निकल करके या तो यमुना में मिलती हैं या फिर डायरेक्ट गंगा के साथ में इनका मिलन होता है। तो मैप आपके सामने लगा हुआ है, आप देखेंगे, पहचानेंगे, सीखेंगे और कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट करेंगे वीडियो पर, आपकी समस्या का सॉल्यूशन किया जाएगा। इसके बाद विद्यार्थियों, हम चर्चा करते हैं प्रदेश के प्रमुख बांधों के संदर्भ में। तो उत्तर प्रदेश का जो प्रमुख बांध है रिहंद बांध, जिसे हम रेणुका बांध के नाम से भी जानते हैं, गोविंद बल्लभ पंत सागर बांध के नाम से भी जानते हैं, रिहंद नदी पर बना हुआ है सोनभद्र सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में। इसी प्रकार से माता टीला बांध बेतवा नदी पर स्थापित है ललितपुर जिले में। रामगंगा बांध रामगंगा नदी पर स्थापित है उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले के धामपुर नामक स्थान पर, और ये अपने प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध है जिसकी हाइट एक सौ सत्ताईस पाँच मीटर है। अन्य बांधों में एक मेजा बांध है जो बेलन नदी पर है मिर्जापुर जिले में। राजघाट बांध बेतवा नदी पर है ललितपुर जिले में। सुकमा डुकमा बांध बेतवा नदी पर ही झांसी में है, जबकि चंद्रप्रभा बांध चंद्रप्रभा नदी पर चंदौली जिले में आता है। नेक्स्ट, अब हम चर्चा करते हैं प्रदेश के प्रमुख पक्षी विहारों के संदर्भ में। तो सबसे पहला जो पक्षी विहार है वो उन्नाव का नवाबगंज है, उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित हुआ। इसी प्रकार से समसपुर पक्षी विहार रायबरेली में है, लाख बहोसी पक्षी विहार कन्नौज में है, पटना पक्षी विहार एटा में है, विजय सागर पक्षी विहार महोबा में, पार्वती औरंग पक्षी विहार गोंडा में, समान मैनपुरी में, ओखला गौतम बुद्ध नगर में, सांडी हरदोई में, सूर सरोवर आगरा जनपद में, सुरहा ताल बलिया जनपद में और डॉक्टर बी आर अंबेडकर पक्षी विहार प्रतापगढ़ में है। ये लेटेस्ट 2003 में स्थापित हुआ है। तो ऐसे आपने देखा अपने प्रदेश के प्रमुख पक्षी विहारों को। इसके बाद हम चर्चा करते हैं वन्य जीव विहारों के संदर्भ में। तो उसमें चंद्रप्रभा एक वन्य जीव विहार है चंदौली जिले में, किशनपुर वन्यजीव विहार लखीमपुर खीरी में है, कतरनिया घाट बहराइच में है, रानीपुर चित्रकूट में, महावीर स्वामी ललितपुर में, चंबल दो जनपदों तक फैला हुआ है आगरा और इटावा में, कैमूर वन्यजीव विहार मिर्जापुर तथा सोनभद्र में है, हस्तिनापुर वन्यजीव विहार चार जनपदों तक फैला हुआ है मेरठ में, हापुड़, अमरोहा और विजय बिजनौर में। सुहागी बरवा वन्यजीव विहार महाराजगंज में है, सुहेलवा बलरामपुर तथा गोंडा जनपदों तक फैला हुआ है, जबकि Pilibhit tiger reserve Pilibhit district में है। इसी प्रकार से विद्यार्थियों एक राष्ट्रीय पार्क भी है अपने प्रदेश का, जिसे हम दुधवा पार्क के रूप में जानते हैं, जो आज टाइगर रिजर्व के रूप में अस्तित्व में आ चुका है। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं तो अपने प्रदेश के कुछ खनिजों की चर्चा हम कर लेते हैं। हालांकि अपना उत्तर प्रदेश मैदानी क्षेत्रफल के अंतर्गत आता है, अतः खनिज संसाधनों की दृष्टि में कमज़ोर है, फिर भी इसका जो पठारी क्षेत्र स्पर्श करता है दक्षिणी जनपदों के साथ में, वहाँ पर कुछ खनिज मिलते हैं। उसमें से जो मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट है, इसमें बलुआ पत्थर और एस्बेस्टस, इन खनिजों की प्रमुखता पाई जाती है।
इलाहाबाद में विभिन्न नदियों में सिलिका बालू मिलती है। ललितपुर जो डिस्ट्रिक्ट है, इसमें तांबे के साथ यूरेनियम के भंडार पाए जाते हैं, जबकि सोनभद्र जो डिस्ट्रिक्ट है, इसमें चूना पत्थर, कोयला और चाइना क्ले इस प्रकार के खनिजों का भंडार मिलता है अपने प्रदेश के इन जनपदों के अंतर्गत। इसके बाद विद्यार्थियों, अगले स्लाइड की तरफ हम बढ़ते हैं तो अपने प्रदेश के कुछ महत्वपूर्ण पर्यटन और दर्शनीय केंद्रों की चर्चा कर लेते हैं। तो यहाँ के प्रमुख जो दर्शनीय केंद्र हैं उसमें आगरा से आप परिचित ही हैं, यहाँ का किला और ताजमहल देखने लायक है। फतेहपुर सीकरी में भी तमाम सारी स्मारकें हैं स्थापत्य स्थापत्य कला के नमूने के रूप में, जिसमें बुलंद दरवाज़ा, जोधाबाई का महल, शेख सलीम चिश्ती की दरगाह, ऐसी कृतियाँ हैं देखने लायक। बलरामपुर जो जिला है, यहाँ पर पाटेश्वरी माता का भव्य मंदिर है। कुशीनगर जो जिला है, ये गौतम बुद्ध की निर्माण स्थली के रूप में पहचान बनाता है। वाराणसी में काशी विश्वनाथ मंदिर को कौन नहीं जानता है। इलाहाबाद तो कुंभ मेले के रूप में अपनी प्रसिद्धि रखता ही रखता है। हर बारहवें साल देश के कोने-कोने से लाखों तीर्थयात्रियों का तांता यहाँ पर इकट्ठा होता है। यहाँ पर आनंद भवन, अल्फ्रेड पार्क और भरद्वाज जी का आश्रम है। सीतापुर जनपद में जो नैमिष है, यहाँ का चक्र तीर्थ, ललिता माता जी का मंदिर और मिश्रिक तीर्थ फेमस है, जहाँ पर महर्षि दधीच के द्वारा देवराज इंद्र को अपना अस्थिदान किया गया था। बाराबंकी जनपद में तमाम सारे देखने लायक चीज़ें हैं, उसमें से देवा शरीफ फेमस स्थान है, लोधेश्वर महादेव हैं, कुंतेश्वर महादेव का भी एक महत्वपूर्ण स्थान है, जिसकी स्थापना कुंती के द्वारा महाभारत के काल में की गई थी। ऐसी लोक कथाओं में प्रचलन मिलता है। कोटवा धाम एक प्रमुख दर्शनीय स्थान है और एक बहुत ही महत्वपूर्ण उपलब्धि बाराबंकी जनपद को है पारिजात वृक्ष के रूप में। जो मथुरा है, यहाँ पर द्वारिकाधीश का मंदिर और बाबा जय गुरुदेव का मंदिर कलाकृति की दृष्टि से उत्कृष्ट नमूने हैं, जबकि पड़ोस में ही वृंदावन में बांके बिहारी जी का मंदिर, राधा वल्लभ का मंदिर, निधि वन मंदिर और प्रेम मंदिर उत्कृष्ट कला के बेजोड़ नमूने हैं, धार्मिक आस्था के प्रतीक हैं और देश के तमाम क्षेत्रों के लोग दर्शन के लिए यहाँ पर आया करते हैं। इसी प्रकार से कानपुर में JK temple, Eden Garden stadium, Bhitargaon मंदिर जो गुप्त काल का है, बहुत प्राचीन मंदिर है, और ब्लू वर्ल्ड वाटर पार्क देखने लायक चीज़ें हैं। ललितपुर का देवगढ़ का दशावतार मंदिर बहुत पुराना भव्य मंदिर है। इसी प्रकार से लखनऊ रेजिडेंसी, इमामबाड़ा और कुकरैल जो मगरमच्छों के संरक्षण के लिए स्थापित किया गया है, देखने लायक है। और यहाँ पर चिड़ियाघर भी बहुत ही आकर्षक, मनोरंजक और देखने लायक स्थान है। इसके बाद विद्यार्थियों, अगले शीर्षक पर हम आगे बढ़ रहे हैं और तमाम सारे अपने प्रदेश के स्थान हैं जिनको तमाम उपनामों से जाना जाता है। उसमें से कुछ खास चीज़ों में नवाबों का शहर लखनऊ, आमों का शहर मलिहाबाद, मुरादाबाद को पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है, अलीगढ़ ताला नगरी के रूप में फेमस है, कानपुर को उत्तर भारत का मानचेस्टर कहा जाता है, मेरठ को कैंची नगरी के नाम से, कन्नौज को इत्र नगरी के नाम से, आगरा को ताज नगरी के रूप में प्रसिद्धि है, अयोध्या को तीर्थ नगरी के रूप में पुकारा जाता है और फिरोजाबाद में कांच का काम इतना बेहतरीन तथा भारी मात्रा में होता है कि उसे चूड़ी नगरी के नाम से पुकारा जाता है। वहीं भदोही कालीन नगरी के नाम से, गाजीपुर को काशी की बहन के नाम से और बनारस को घाटों के शहर के नाम से पुकारा जाता है। तो विद्यार्थियों, इस प्रकार से आपके सामने प्रस्तुत हुआ एक बहुत ही महत्वपूर्ण शीर्षक जिसमें जानकारी आपने प्राप्त की अपने प्रदेश की। ऐसे ही नेक्स्ट वीडियोज में हम नए प्रदेशों की जानकारी को लेकर के प्रस्तुत होंगे। आपसे आग्रह है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और ज्ञान प्राप्त करिए। अगले वीडियो को लेकर के मैं पुनः हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.